आज वियापारी दोस्तों के लिए एक ऐसे सॉफटर लेके आया हैं जो उनके वियापार को 10x, 20x and 100x करने में उनकी काफी मदद करेगा इसमें आपको बहुत सारे फीचर मिल जाते हैं जैसे कि Inventory Management, Party Management, Purchase Management और आपको Cash Management, Loan Account Management और सबसे इसका मेंन फीचर है Online Store का आप इसके जरिये आप Offline और Online दोनों में ही अच्छे से Manage कर सकते हैं आपके Online Customer भी आएंगे आपके Store में और Purchase करके लेके जाएंगे अगर आप इसे Use करना चाते हैं और इसका Premium Version खरिना चाते हैं तो अभी हमसे आप Contact कीजे नीचे हमने Support का Number दिया गया है 7987052315 आप हमें कभी भी Call कर सकते हैं और इसका 15 दिन का Free Tile भी ले सकते हैं इसमें हम आपको आज इसका Basic Version बताएंगे कि यह कैसे काम करता है और इसमें क्या-क्या Feature Included है तो सबसे पहले हम आपको एक Party अपना Company अड़ करना बताएंगे यहां से आप Company अड़ कर सकते हैं More Information में जाके आप Business Address अगर भी अड़ कर सकते हैं इसके बाद आपको Home का Tap दिखाएंगे इसमें आपको Sales दिखता है किते आपने इस मन्त में Sell किया है या Daily Wise भी Sales किते किये हैं Expense आपने Expense कितने किये हैं आप साज जाके आप Party Add कर सकते हैं यह देखे तीन से चार Party Add हुई है आप कौनसी Party से कितना का माल खरिदते हैं यह यहां पर पता चलते रहेगा Item section में जाएंगे तो आप यहां से जाकर Item Add कर सकते हैं इसमें आपको Barcode Facility भी मिलता है आप जाके Direct Barcode भी Add कर सकते हैं इसमें हम आपको चार से पांच category दिए गया है जैसे कि आप इसमें Service भी Add कर सकते हैं इसमें category section दिखेगा आपने जितनी category add किये हैं तो दिखेगा Unit section में आपको Unit दिखेगा My Online Store आपको मैंने एक feature बताया था My Online Store का जिससे आप अपने Online ग्राकों तक भी पहुंच सकते हैं Sales के टैप में जाके देखते हैं तो यहां पर सबको बहुत सारे feature मिलते हैं जैसे कि sales का invoice बनाना जो कि आप डारेक्ट यहां से बना सकते हैं purchase का भी यहां से आप डारेक्ट आज कर सकते हैं Payment कितना customer से लेना है वो यहां से दिखेगा Sales order आप ने किता सेल किया है वो यहां से दिखेगा अगर आपको कहीं भीजना है तो इसके लिए यहां से दिलिवरी चलाने बना सकते हैं Sale return अगर आपके पास कोई product return आया है तो आप वहां से जाके direct return को डाल सकते हैं करने का option दीखते हैं यहां पर जितने भी आपने purchase किया यह दीखेगा यह आप ने किता pay किया है किता unpaid है और उसका total balance दीख जाएगा आप यहां से filter भी कर सकते हैं Excel में import कर शकते हैं प्रिंट कर सकते हैं payment out आपको किता payment देना है इसके बारे में भी आप देख सकते हैं purchase order के बारे में देख सकते हैं purchase return आपने जो purchase किया है कुछ प्रोड़क्ट आपको return भी करने पड़ जाते हैं इसको आप पर purchase return में डाल सकते हैं आपकी inventory से minus हो जाएगा और आपके account में भी आ जाएगा expense आपने क्या-क्या expense किये हैं जैसे कि salary हो गया staff salary हो गया इस तरह से बहुत सारे expense भी होते हैं हमारे पास यह cash in bank का भी option आता है इसमें आपको bank account करने का option भी लेगा cash कितना है आपको यह पता चलता रहेगा चेक चेक से लेटेड भी आपको यहां सेल कर सकते हैं आपको इसमें दोनों facility मिल जाते हैं यह आपकी control में रहता है आप customer का address मोबाइल नंबर सारा चीज़ इसमें दीखेगा रिपोर्ट सेक्शन में जाते हैं तो आपको यहां से बहुत सारे रिपोर्ट मिल जाएगा यहां sales का profit and loss देख सकते हैं गयाल पार्टी देख सकते हैं तो आप यहां से यहां कि जो सिए भाई हमारे वीडियो देख रहे हैं वह अपने क्लाइन को कर्वेंस कीज़ेगा कि यह आप साफ्टेयर पर यूज़ करके देखे आप हमसे यह वाप साफ्टेयर खरिश सकते हैं बहुत यह फोरेबल प्राइज मिलेगा आपको वन टाइम चार्जिस देना पड़े कर सकते हैं यहां से आप आपको बनाने का भी ऑप्शन मिलता है तो इस तरह से आपको कितना आपको लेवल जर्डेट करना है वह एंटर करना है का हैडर में आप क्या रखंगे आइटम नेम इस तरह से आप कर सकते हैं फिर यह आपका बारकोड बन जाएगा आप इसको डार option दिखते है import parties का भी option है आपको यहां मिल जाता है एक्सपोर्ट आइटम रिसाइकल विए सारा चीज यहां पस दिख जाता है यहां सेटिंग में आप अपने इस्टोर के अविलिबल रहेंगे यहां से आप सारा चीज इनेबल डिसेबल यहां सबसे में फीचर एक और है यूजर रोल का अगर आप कहीं भी बैठे हैं तो आप अपने employee की जरिये इसको manage करा सकते हैं आपके employees में आपका जो privacy data होता है उसे चेक नहीं कर सकता इसमें सिर्फ आप जो ज यहां से बिल कैसे रखना चाहेंगे या transaction message कैसे बराना चाहेंगे पार्टी आप पार्टी में क्या-क्या फिल करना चाहेंगे आइटम में आप क्या-क्या देना चाहेंगी यह सारा चीज यहां से मिल जाता है तो अब इसका प्राइस की बात कर लेते हैं यहां से इसका प्राइस बहुत है अफूटेबल अगर आप बेसिक प्लान खेतना चाहते हैं जैसे वन यार का दो जार तीन सोई नानुवे रुपे मोवाईल और डेक्स्टॉप दोनों के लिए मिल जाता है और आपको सबसे अच्छा बेस्ट प्लान है पांच जार चार कर सकते हैं